Namaskar दोस्तों, मैं Rajesh Bhargava स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने educational channel Entranciology पर। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है multiplication of integers on number line, यानी कि संख्या रेखा पर पूर्णांकों को हम गुणा कैसे करते हैं आपस में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं एक बार फिर से आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और साथ ही साथ bell icon को भी प्रेस कर दीजिए। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, जिनका एड्रेस जो है वो स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करता हूँ मैं आज का वीडियो जो है। तो आज के वीडियो में मल्टीप्लिकेशन हमारा टॉपिक है Integers का, तो हम मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं। सबसे पहले इस टॉपिक जो क्वेश्चन को लेने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक जो मैं कुछ इंटीजर से रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो अपने चैनल पर जो है भी पहले भी अपलोड कर चुका हूँ। तो आप इंटीजर से रिलेटेड रिलेटेड अगर आप नए हैं और ज़्यादा नहीं जानते हैं तो आप वीडियो सेक्शन में जाकर उन वीडियोस को पहले देख सकते हैं, फिर आप यहाँ वापस आइएगा, आपको ज़्यादा उसमें समझ में आएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपको एक पॉइंट यहाँ पे बताना चाहता हूँ, मल्टीप्लिकेशन का रूल क्या है कि अगर एक नंबर प्लस का होता है और मल्टीप्लाई हो रही है एक नंबर के माइनस में तो हमेशा माइनस होती है, और एक नंबर माइनस का है फिर प्लस का नंबर है तो हमेशा क्या होती है, माइनस होती है। ठीक है, माइनस का नंबर मिलता है मतलब कि हमारे को। उसके बाद दोनों नंबर अगर माइनस की मल्टीप्लाई हो रही है तो प्लस मिलता है, और प्लस प्लस की मल्टीप्लाई हो रही होती है तो हमें हमेशा प्लस मिलता है। तो इस रूल को हमें यहाँ पे फॉलो करना होगा। मैं यहाँ पे ट्रिक भी आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से Number Line पे जो है मल्टीप्लाई कर सकते हैं Integers की। ठीक है, तो Number Line एक लाइन होती है जिसके मिडिल में जो है वो ज़ीरो होता है और उसके बाद उसके राइट साइड में पॉजिटिव Integers होते हैं, बीच में जीरो और लेफ्ट साइड में निगेटिव Integers होते हैं। ठीक है, तो अभी हमें नंबर, अभी मैं आप एक Number Line बनाता हूँ जिसके बीच में मान लीजिए इसको हमें मिडिल पॉइंट मान के चलते हैं। ठीक है, इमेजिन इमेजिन कीजिए, और उसके बाद यह ये वन है, ये टू है, ये थ्री, ये पॉजिटिव Integers हैं सारे। ठीक है, और इसके बाद भी आप मान लीजिए कुछ और नंबर एन नंबर तक ही जा रही है। ठीक है, उसके बाद हम लेफ्ट साइड में one, minus one, minus two, minus three, minus four and minus five और उसके बाद माइनस एन, ये हम इसको बढ़ा लेते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमारी जो इंटीजर वाली ये लाइन जो है Number Line बन चुकी है। ठीक है, अब हमें क्या करना है कि two into minus two, two into minus two का मतलब क्या होता है, देखिए सक्सेसिव जो एडिशन होता है, मतलब कि एक तरह से अगर हम टू की टू में मल्टीप्लाई करते हैं इसका मतलब क्या होता है, टू प्लस टू, ठीक है, फोर होता है। सक्सेसिव जो है ये, ये एक एडिशन होता है। ठीक है, कि हम उसी में उसी नंबर को ऐड करते चले आते हैं। अगर मैं बात करूँ बात करूँ इसकी one into three is equal to one plus one plus one is equal to three होता है। ठीक है, उसी तरह से अगर हम टू इंटू माइनस टू करते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि minus two plus minus two, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, टू प्लस टू। मैंने पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि जो दोनों साइन जो है इक्वल होते हैं, ठीक है, दोनों साइन माइनस माइनस के होते हैं तो हमेशा प्लस होती है, लेकिन साइन जो है वो माइनस का आता है, तो यहाँ पे माइनस का फोर आएगा। और इसी तरह से अगर हम जब इनकी माइनस टू माइनस टू की मल्टीप्लाई Number Line पे चलिए हम करते हैं कि अभी एक जो साइन है वो माइनस का है यहाँ पे, ठीक है। माइनस का मतलब ये होता है, याद रखिएगा, मैं यहाँ पे एक ट्रिक बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे एक प्लस का नंबर है और एक माइनस का है, तो हमें जो प्रोडक्ट मिलने वाला है वो माइनस में मिलने वाला है, ठीक है। माइनस में मिलने वाला है तो इसका मतलब है कि उतने ही स्टेप हमें जो है वो माइनस की तरफ जाना Number Line पे, ठीक है, जीरो से माइनस की तरफ जाना। और कितना जाना है आप देखिए यहाँ पे टू, मैं पहले यहाँ पे इसको सॉल्व कर चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम टू का सेट लेंगे क्योंकि टू की मल्टीप्लाई जो होनी है, ठीक है, टू टू स्टेप आगे बढ़ेगा। अभी यहाँ पे पहले हम इस वाले टू पर आते हैं क्योंकि हमने टू इस, इस वाले टू को कवर करते हैं, फिर अगले टू को यहाँ पे सेट में कवर करते हैं पेयर में, तो हमारे को माइनस फोर आंसर मिलता है, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है Number Line पर जो है मल्टीप्लिकेशन करते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बता दिया आपको टू इंटू माइनस टू का मतलब है कि माइनस टू को, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, उसमें कोई भी इसमें रूल में चेंज नहीं है। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि माइनस टू को हम टू बार प्लस कर रहे हैं, जिस तरह से हमने इन दोनों एग्जाम्पल में किया। और उसी तरह से हम सेट बना लेते हैं यहाँ पे Number Line में कि माइनस टू का सेट है और कितने सेट है, दो सेट हैं। तो माइनस टू का पहला सेट हमारा ये वाला हो गया और दूसरा सेट हमारा माइनस फोर पे आके खत्म हो गया, तो हमारा आंसर हो गया माइनस फोर, ठीक है। और, और इसको ये रूल जो है चारों आप याद रखिएगा इनको, क्योंकि ये इस मल्टी Integers की मल्टीप्लिकेशन में बहुत ज़्यादा काम आते हैं, ठीक है। आगे और अच्छी तरह समझते हैं Number Line पे इन क्वेश्चंस को। तो दोस्तों देखिए अब यहाँ पे हमें स्लाइड में जो है क्वेश्चन में दोनों नंबर जो है माइनस के दिए हुए हैं और हमारा जो रूल कहता है, जैसा कि मैंने आप, आपको पिछली यहाँ पे दिखाया स्लाइड पे कि जब दोनों नंबर माइनस के होते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो ये दोनों नंबर माइनस के मल्टीप्लाई होते हैं तो वो प्लस बन जाता है, ठीक है। माइनस जो है वो मल्टीप्लिकेशन में माइनस को ख़त्म कर देता है, ठीक है। तो इसी रूल को फॉलो करते हुए हम इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पे कि अभी हम ट्रिक से ये पता लगा सकते हैं यहाँ पे कि हम, हमें कितने स्टेप आगे जाना है, हमें माइनस टू के माइनस थ्री, ठीक है। ये लॉजिकली पॉसिबल नहीं है कि हम माइनस टू को माइनस थ्री की डायरेक्शन में, माइनस थ्री की सेट की डायरेक्शन में ले जाए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको इसको अगर एक, अगर मैं क्विकली आपको इसका लॉजिक समझाऊं तो इसका मतलब होता है टू इंटू मल्टीप्लाई वन का मतलब होता है कि ये प्लस का टू है और माइनस का मतलब यहाँ पे एक माइनस का मतलब यहाँ पे है कि इसको निगेटिव डायरेक्शन में जाना है, ठीक है। माइनस का ऑलरेडी जो मतलब होता है, मीनिंग होता है, वो निगेटिव डायरेक्शन में जाना होता है, ठीक है। तो और दूसरी बात, अगर यहाँ पे जब दो माइनस होते हैं, ठीक है, तो ये जो माइनस होता है ये माइनस को ख़त्म कर देता है अपना, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हमें इसका जो आंसर होता है वो फोर मिलता है, ठीक है। तो जब भी हमें हमारा माइनस का पेयर नहीं बनता है तो वो हमें उसका मतलब होता है सीधा सीधा निगेटिव डायरेक्शन में जाना, ठीक है। One into minus one is equal to one को वन स्टेप चलना है, किस दिशा में, ये पॉजिटिव वन है लेकिन इसको निगेटिव दिशा में चलना, इस दिशा में, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आप इसको ट्रिक समझ सकते हैं सॉल्व सॉल्व करने के लिए कि मैंने पिछले वीडियोस में ही बताया कि जब भी माइनस के नंबर की माइनस के नंबर में मल्टीप्लाई होती है तो उस केस में जो नंबर है वो आपको प्लस का मिलेगा, ठीक है। तो इसी कॉन्सेप्ट को, इसी चीज़ को हम ट्रिक को अपनाते हुए यहाँ पे एक मैं Number Line दोबारा से बनाता हूँ।
ठीक है, ये सिक्स और minus one, minus two, minus three, minus four, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमें माइनस टू है और माइनस थ्री है, माइनस से हम माइनस को यहाँ पे ख़त्म कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ से जो है कितने दो का सेट है हमारा, क्योंकि मैंने आपको बताया सक्सेसिव एडिशन होता है और माइनस ने यहाँ पे माइनस को ख़त्म कर दिया है, तो इस तरह से हम जो है दो का सेट लेके चलेंगे, दो कितनी बार, तीन बार, ठीक है, थ्री टाइम्स, टू, फिर यहाँ पे दो, फिर यहाँ पे दो, तो हमारा आंसर यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों, सिक्स आएगा, प्लस का सिक्स, जो कि हमारा इनको सॉल्व करने पर भी प्लस का सिक्स मिलता है, ठीक है। मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ कि जब भी किसी प्लस के नंबर की माइनस के नंबर की नंबर से मल्टीप्लाई होता है होती है तो Number Line के अकॉर्डिंग उस नंबर को निगेटिव डायरेक्शन में जाना होता है, यानी कि अब इस डायरे अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो टू को जाना है, यानी कि टू के सेट को कहाँ पे जाना है, तीन डायरे मतलब तीन स्टेप आगे चलना है टू के सेट को माइनस की दिशा में, ठीक है, यानी कि जीरो से लेफ्ट साइड में। तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो इस तरह से हमें आंसर मिलेगा। एक सेट ये हो गया और फिर आगे जब माइनस माइनस फाइव आएगा और फिर माइनस सिक्स मैंने कर लिया तो ये हमारा आंसर हमें मिलेगा, ठीक है। तो माइनस की जब मल्टीप्लाई होती है प्लस से तो इसका मतलब है हमें निगेटिव डायरेक्शन में जाना होता है हमेशा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिए हमें दोनों नंबर पॉजिटिव दिए हैं, तो ये तो बहुत ही सिंपल है कि हमें किस तरह से इसको सॉल्व करना है। यहाँ पे थ्री इंटू फाइव भी हो सकता है या फोर इंटू फाइव भी हो सकता है, ठीक है। तो जितना बड़ा हमारा आंसर हो, होगा Number Line हमें उतनी बड़ी हमें जो है उस बनानी पड़ेगी और उसको दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे Number Line एक बना लेता हूँ, one zero one two three four five six seven eight nine ten eleven, ठीक है, minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव, ठीक है। जीरो जो होता है वो न्यूट्रल होता है, मतलब उस पर कोई भी साइन माइनस प्लस का नहीं होता है। इधर जो लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड में आपको सारे माइनस के मिलेंगे, राइट साइड में आपको सारे प्लस के नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, दो दो का सेट है यहाँ पे, यानी कि दो को हमें पाँच बार ऐड करना है इस तरह से, दो, क्योंकि ये एक सक्सेसिव एडिशन होता है, आपको मैंने पहले ही बताया मल्टीप्लिकेशन एक तरह से सक्सेसिव एडिशन होता है, और यहाँ पे प्लस की दोनों नंबर प्लस के तो डेफिनेटली हमें प्लस वाला आंसर मिलने वाला है। तो इस तरह से दो के सेट को, यानी कि एक जीरो से लेके एक सेट हमारा ये हो गया, फिर दूसरा ये हो गया, ठीक है, फिर तीसरा ये हो गया, फिर चौथा ये हो गया और पांचवा सेट हमारा ये हो गया। तो इस तरह से हमें इस ये इन तीनों कंडीशंस में जो आंसर है वो हमारा टेन मिलता है, ठीक है। Ten is the answer for this question, this problem, okay. तो इस तरह से हम जो है Number Line पर मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं निगेटिव पॉजिटिव Integers का, दो निगेटिव Integers का, ठीक है। लेकिन हमें ये याद रखना पड़ेगा कि कहाँ पे हमें निगेटिव डायरेक्शन में जाना है और कहाँ पे हमें पॉजिटिव डायरेक्शन में जाना है। और ये जो मैंने आपको रूल बताए हैं ये आपको हमेशा याद रखने हैं, क्योंकि ये आपके Integers को सॉल्व करते हुए बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि जब भी हम निगेटिव नंबर्स की मल्टीप्लाई करते हैं तो निगेटिव नंबर्स की मल्टीप्लाई करते हुए हमें जो है वो सेट बनाने होते हैं पॉजिटिव नंबर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी पेयर बनता है निगेटिव नंबर्स का तो ये पॉजिटिव बना देगा, और एक सिंगल बचा तो ये पूरे नंबर को फिर से निगेटिव बना देगा। इसको पॉजिटिव बनाने के लिए फिर से हमें एक निगेटिव नंबर मान लीजिए वन चाहिए, तब ये पूरा सेट हो जाएगा, तब ये हमें एक पॉजिटिव नंबर देगा। तो इसी तरह से निगेटिव नंबर की जब मल्टीप्लाई करते हैं तो हम ये देखना होता है हमारे को कि निगेटिव्स का पेयर पूरा बन रहा है या नहीं बन रहा। ग्यारह, अगर मान लीजिए इलेवन निगेटिव्स हैं तो इसका मतलब है टेन तक तो पाँच पेयर बन गए, लेकिन एक जो है वो सिंगल रह गया, तो पूरी जो वैल्यू है वो निगेटिव में हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से हम बहुत ही आसानी से Integers को Number Line पर सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि जो टॉपिक है आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, और लेकिन अभी भी अगर आपको कोई डाउट है और आपको कुछ डिस्कस करना है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर इसमें कुछ छूट गया है या आपको ऐसा लगता है कि मुझे वो भी जो है दूसरे स्टूडेंट्स की हेल्प कर सकती है वो ट्रिक, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और मैं अगले भी जो एक वीडियो और बनाऊंगा और उसमें उस ट्रिक को या उस जो, जो भी सॉल्व सॉल्यूशन की जो विधि होगी मैं उसको अपने वीडियो में ज़रूर अपकमिंग वीडियोस में शेयर करूंगा, ठीक है। Thanks for watching, please subscribe our channel. तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ bell icon को भी दबा दीजिए। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, जिनका एड्रेस जो है स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्दी एक और नए वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टडी करते रहिए Entranciology के साथ। मैं हूं Rajesh Bhargava, नमस्कार।